हाँ तो आज अपन स्टार्ट करेंगे हिंदी, और हिंदी में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जो हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर, सिविल सर्विसेज के अंदर, सब सब इंस्पेक्टर के अंदर, मतलब कोई सी भी वैकेंसी हो जिसके अंदर हिंदी पूछी जाती हो, चाहे BSTC हो, चाहे आपके बीएड वाले एग्जाम हो, कोई सा भी हो, ये हिंदी का एक बेसिक ज्ञान है, बेसिक नॉलेज है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है। बड़े ध्यान से आपको सुनना है और इस क्लास को मैं बड़े आराम से मेरे हिसाब से पढ़ाऊँगा। आपको मेरे साथ के साथ नोट भी करना है, ठीक है, मेरे साथ के साथ लिखना है और समझते हुए चलना है। मोस्टली बातें समझ में आ जाएगी और सारी की सारी बातें आपको हाथों हाथ याद भी होने वाली है। बस मेरे साथ के साथ नोट कर लेना, ठीक है। अपन बात करेंगे, हेडिंग लगाओ आप, वर्णमाला बोल दो चाहे वर्ण विचार बोल दो, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वर्णमाला या वर्ण विचार। मतलब जो बेसिक नॉलेज है, वर्ण क्या होते हैं, स्वर क्या होते हैं, व्यंजन क्या होते हैं, ये चीज़ें अपन जानना चाहेंगे हिंदी में, ठीक है। तो मैं फिर बता दूं, जो वर्ण है, स्वर प्लस व्यंजन मिलके वर्ण बनते हैं, ठीक है। यानी कि सारे स्वर मिल के जितने भी स्वर होंगे भी पढ़े बातें करेंगे अपन। हिंदी के अंदर ग्यारह स्वर होते हैं, ठीक है। कुल स्वरों की संख्या हिंदी में कितनी होती है? ग्यारह होती है। फिर व्यंजन की संख्या अलग अलग है। मूल व्यंजन तो तैंतीस माने गए हैं, लेकिन देवनागरी के मानक रूप के अकॉर्डिंग बावन फिफ्टी टू माने गए हैं, वो अपन आगे बात करेंगे, ठीक है। धीरे धीरे मेरी बातें ध्यान से सुनते हुए चलना है। तो जो भाषा वैज्ञानिक हैं, ठीक है, जो भाषा वैज्ञानिक मतलब हिंदी भाषा की ज्ञाता, ठीक है, उन्होंने एक बेसिकली जो आ, मैं हेडिंग अलग से पढ़ाना चाहूँगा मैं आपको, जो भाषा वैज्ञानिक है उन्होंने वर्ण के दो प्रकार बताए हैं। ध्यान से समझना, जो भाषा वैज्ञानिक है उन्होंने हिंदी के हिंदी में वर्ण के दो प्रकार बताए हैं, और वो बताए हैं स्वर और दूसरा प्रकार है व्यंजन, ठीक है। तो दो प्रकार आपके इसमें रहेंगे, स्वर और व्यंजन, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब अपन ये बात करना चाहेंगे कि भाषा वैज्ञानिकों ने वर्ण के दो प्रकार बताए, स्वर और व्यंजन। तो बात आती है स्वर कितने होते हैं हिंदी में। पहला टॉपिक अपन क्या उठाएंगे, स्वर, ठीक है। तो आप हेडिंग लगाएंगे, फर्स्ट ही फर्स्ट जो हेडिंग रहेगी अपनी वो रहेगी स्वर। पहली बात तो आराम से लिखो कि ये स्वर होते क्या हैं। स्वर को, स्वरों को भी अपन डेफिनेशन लिखना चाहेंगे पहले, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा गहराई में पढ़ाऊंगा और बहुत ईजी में पढ़ाऊंगा, बहुत सब कुछ समझ में फिट कर दूंगा दिमाग में। तो डेफिनेशन ही लिखेंगे अपन स्वर कि वे ध्वनियाँ, मेरे साथ के साथ लिखो, वे ध्वनियाँ, बिल्कुल ईमानदारी से लिखना है, ठीक है, जिनकी जिनके उच्चारण में, ध्यान से समझो, वे ध्वनियाँ जिनके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की, जिनके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता ना लेनी पड़े, सहायता ना लेनी पड़े, मतलब इसका यह हो गया कि इसको जब अपन पढ़ें तो किसी अन्य वर्ण की हेल्प ना लेनी पड़े, वो स्वर कहलाते हैं। ठीक है, यानी कि वे ध्वनियां जिनके उच्चारण में, प्रोनाउंसिएशन में, जब उनको पढ़ें अपन, उस उच्चारण का मतलब जब अपन उनको पढ़ें, रीड करें, उसमें किसी अन्य वर्ण की सहायता ना लेनी पड़े, स्वर कहलाते हैं। क्या हो गया? जिनकी ना सहायता ना पड़े उन्हें स्वर कहते हैं या फिर स्वर कहलाते हैं। ये डेफिनेशन बन गई परफेक्ट। अब बात आती है हिंदी में स्वर होते कितने हैं, तो फिर नहीं नीचे लाइन से लिखेंगे अपन कि कुल, हिंदी में कुल स्वर, ठीक है, कुल स्वर जो होते हैं वो होते हैं ग्यारह। कुल हिंदी में स्वर कितने होते हैं? ग्यारह स्वर होते हैं। कौन कौन से होते हैं वो यहीं लगे हाथ लिख दो आप, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ए, आ, ई, बड़ी ई, उ, बड़ा उ, री, ए, आई, ओ, औ। ठीक, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। कुल मिला के हिंदी के अंदर कुल कितने स्वर हो गए? ये ग्यारह स्वर होते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको बड़े अच्छे ढंग से इनको लिख लेना है। री भी होता है बीच में, री, ठीक है, ए आ ई ई उ ऊ री ए आई ओ औ, ये ग्यारह स्वर हिंदी के अंदर होते हैं। अब एक बात और ध्यान देना, इन ग्यारह स्वर तो हिंदी में कुल कुल स्वर है। ये ये क्या बोला मैंने? ये कुल स्वर है। इन कुल स्वरों में भी, कुल स्वरों में भी चार स्वर, ध्यान रखना, चार स्वर जो होते हैं वो मूल स्वर होते हैं। चार स्वर कौन से स्वर होते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में क्या क्वेश्चन आएगा पता है आपको? हिंदी में कुल स्वर कितने होते हैं? तो आप कहेंगे कुल स्वर ग्यारह होते हैं। कौन कौन से? ए आ ई ई उ ऊ री ए आई ओ औ। फिर पूछेंगे हिंदी में मूल स्वर कितने होते हैं, तो आपका आंसर होगा हिंदी में मूल स्वर होते हैं चार। और वो मूल स्वर अपन जानना चाहेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट है। चार मूल स्वर होते हैं हिंदी के अंदर, ए, ई, उ और री। ठीक है, ये चार मूल स्वर होते हैं। देखो री भी लिखने का तरीका ऐसा, आप एक गांठ लगा के फिर नीचे घुमा देना तो री पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ये चार मूल स्वर हिंदी के अंदर होते हैं। अब एक वेरी इंपॉर्टेंट चीज और बन जाती है कि हिंदी के अंदर ग्यारह मात्राएं होती है, सॉरी दस मात्राएं होती है। कितनी मात्राएं होती है? दस मात्राएं होती है। दस मात्राएं कौन सी? जैसे अपन किसी का नाम लिखते हैं तो उसमें मात्रा लगती है, जैसे राम है तो राम में, राम में आ की मात्रा है, मनीष में न में बड़ी की मात्रा है। ऐसे अपन किसी का भी नाम लिखेंगे, सुषमा लिख दिया, श्याम में छोटे ऊ की मात्रा है, मतलब इन सब में ए आ उ की मात्राएं इसमें अपन लगाते हैं। वही हिंदी के अंदर दस मात्राएं कुल हैं। ए ए फॉर अनार में कोई मात्रा नहीं है। दस मात्राएं कौन सी है? एक तो आ की मात्रा, ऐसे लिखते हैं आ की मात्रा। भाई जैसे मैंने राम लिखा तो राम में देखो आ की मात्रा कैसे लगाई, ऐसे ही तो लगाई, तो ये आ की मात्रा हो गई।
एक होती है छोटी की मात्रा, ये छोटी की मात्रा हो गई, ये होती है बड़ी की मात्रा, ये छोटा ऊ, ये बड़ा ऊ, ठीक है, आ ई ई उ ऊ, और एक होती है री, ये री है ना, इसकी एक मात्रा बाहर निकालो, मात्रा होती है, री हो गया, फिर ये हो गया ए, फिर ये हो गया आई, ठीक है, फिर हो गया आपके ओ, फिर हो गया आपके आओ। कुल मिला कितने, अच्छा ए और आई का ध्यान रखना, ए का मतलब है ये ए होता है, इस ए का मतलब है एक मात्रा, ध्यान रखना, ए का मतलब है एक मात्रा। लेकिन ये होता है आई, आई का मतलब ये वैसे लिखा तो यहाँ पर एक मात्रा जाता है, लेकिन इसका मतलब है दो मात्रा, आई ए आई बोलते कैसे अपन, ए आ ई ई उ उ ए आई, ए का मतलब ए डी वाला ए, ऐनक आई, ठीक है। तो इस ए का मतलब एक मात्रा होती है और आई का मतलब दो मात्रा होती है। साइड में कहीं लिख लेना, वेरी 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 इंपॉर्टेंट ये बात है। कुल मिला के दस मात्रा हो गई क्या, आ छोटा ई बड़ा ई छोटा उ बड़ा उ री ए आई ओ औ, one two three four five six seven eight nine ten, कुल मिला के दस मात्राएं आपके हिंदी के अंदर जो थी वो हो चुकी है, ठीक है। तो ये भी वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है आपके। स्वर किसे कहते हैं? वे ध्वनियाँ जिनके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता ना लेनी पड़े उन्हें स्वर कहा जाता है। और खुद अच्छा एक बात और ध्यान रखना, एक बात और लिखा दूं मैं आपको, इसमें स्वर में एक बात और लिख लो, इसी में लग गया स्वर कहलाते हैं, और ये भी लिख लो लग गया डेफिनेशन में ही कि स्वर के स्वयं के मात्रा चयन होते हैं, स्वर में स्वयं के मात्रा चयन होते हैं। तो मेरी बात ध्यान रखना, ये भी डेफिनेशन में जोड़ लेना, स्वयं के मात्रा चयन का मतलब है स्वर में खुद की मात्राएं होती है, जैसे कि ए आ, ये स्वर ही तो है और ये इनकी मात्रा ही है, अभी बन पड़ी थी एक को तो चलो एम तो कोई मात्रा नहीं होती, आ ई ई उ री, अच्छा री को भाई एक आटा और दे लेना इसका ना, ये देखो री अब जाए कंप्लीट, मतलब री ऐसे लिख दो आप, एक गांठ दे दी ऐसे, मतलब एक नीचे और आ जाएगा, समझ में आ गई। मतलब री पूरा कब कैसे बनता है, री में भी छोटे और बड़े री होते हैं, ये भी ध्यान रखना ना। जैसे ये री प्रॉपर हो गया ऐसे, एक मतलब ऐसा मान लो कि दो आंटे मान मान लो आप, ये री हो गया, ठीक, री ए आई ओ औ, ये इनके स्वर हो गए। अब अपन बात करते हैं व्यंजन की। स्वर के जितने भी क्वेश्चन बनने थे आपके हिंदी में प्रॉपर तरीके से इतने ही बनते हैं। अब आपको हेडिंग लगानी है और वो लगानी है आपको व्यंजन, ठीक है, व्यंजन लगानी है। व्यंजन की अपन अगर बात करें तो व्यंजन का क्या मामला है, तो देखो व्यंजन अगर मैं बात करूं मूल व्यंजन की, जैसे मूल स्वर चार होते हैं ना, वैसे मूल व्यंजन जो होते हैं वो आपके होते हैं हिंदी में तैंतीस, थर्टी थ्री मूल व्यंजन होते हैं तैंतीस। और तैंतीस का बंटवारा ध्यान से सुनना है आपको। मूल व्यंजन यानी कि जो तैंतीस में कौन कौन आते हैं, तैंतीस के अंदर पच्चीस पच्चीस तो होते हैं स्पर्श व्यंजन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्पर्श व्यंजन, ठीक है। पच्चीस स्पर्श व्यंजन होते हैं जो होते हैं कैसे लेके, कैसे लेके मैं तक, ठीक है। इसको थोड़ा इंग्लिश टाइप लिख देता हूँ थोड़ा शॉर्ट में, के टू म, ठीक है। कैसे लेके मैं मतलब क ख ग घ ड च छ ज ज ञ ट ठ ड ढ ण त थ द ध न प फ ब भ म, ये पच्चीस। कौन से पच्चीस? हंड्रेड परसेंट याद करने पड़ेंगे। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि हिंदी में स्पर्श व्यंजन कितने होते हैं, तो आप कहोगे पच्चीस, ट्वेंटी फाइव, पच्चीस स्पर्श व्यंजन होते हैं। बोले कहाँ से कहाँ तक होते हैं, फिर चार ऑप्शन आएंगे तो आप लिखेंगे कैसे लेके म तक होते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कैसे लेके ज तक होते हैं क्या, कैसे लेके ट तक होते हैं क्या, लेकिन आपको आंसर कौन सा टिक करना है, कैसे लेके म तक होते हैं। फिर इनमें से कुछ पूछ लेगा, कौन से, कि ये क, ये ख, ये भी याद करना पड़ेगा, घ, घ और ड। वो आपसे क्या पूछ लेगा, ये ग दे देगा और कह देगा ये ग क्या है, स्पर्श व्यंजन है क्या है, ऐसे। फिर च, छ, ठीक है, ज जैसे झंडा और ये, ठीक है। फिर ट, ठ, ड, ढ और ण, ठीक। फिर त से तलवार, त, थ, द, ध और न। फिर प से पतंग, प, फ, ब, भ और म। काउंट करेंगे तो पूरे पच्चीस नजर आएंगे आपको, सभी पाँच पाँच है, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, ठीक है। ये पच्चीस जो हैं आपके हो गए स्पर्श व्यंजन। स्पर्श व्यंजन का मतलब होता है जिसको अपन बोलें, जिनको अपन उच्चारण करें, उच्चारित करें तो ये अपने स्पर्श करते हैं अपने तालु को, क ख ग ऐसा बोलो, स्पर्श करते हैं, ठीक है। तो स्पर्श व्यंजन माने जाता है हिंदी के अंदर पच्चीस। तो ध्यान से समझते हुए चलना। व्यंजन समझ में आ गई। व्यंजन कुल मूल व्यंजन तैंतीस है। अच्छा, व्यंजन की डेफिनेशन लिखना चाहते हो तो लिख लो, व्यंजन की डेफिनेशन भी लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो आप। व्यंजन का होता है कि वे ध्वनियाँ, वे ध्वनियाँ जिनका उच्चारण करते समय, उच्चारण करते समय किसी स्वर की सहायता लेनी पड़े, किसी स्वर की सहायता लेनी पड़े, व्यंजन कहलाते हैं, ठीक है। पड़े तो वो क्या कहलाते हैं, व्यंजन कहलाते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है। स्वर का मतलब आप कोई सा भी नाम बोलेंगे, जैसे क है, क में एक ही मात्रा है, कि मतलब अगर मैं बोलूँगा काम, ये देखो मैंने इसको बोल दिया काम, ये व्यंजन है, के भी व्यंजन है, मैं भी व्यंजन है, लेकिन इस के में आ की मात्रा है, तो मतलब आ की मात्रा मतलब आ क्या है, आ स्वर है, मात्रा भी है और वैसे आ स्वर भी है। तो मतलब किसी हिंदी में मतलब वे ध्वनियाँ जिनका उच्चारण करते समय किसी स्वर की सहायता लेनी पड़े व्यंजन कहलाते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और मूल व्यंजन तैंतीस होते हैं, उनमें से तैंतीस का बंटवारा कर लो, पच्चीस तो स्पर्श व्यंजन है। मैं तैंतीस का आपको मतलब हिसाब दे रहा हूँ, तैंतीस का क्या दे रहा हूँ हिसाब। तैंतीस कौन कौन से होते हैं, पच्चीस तो गिना दिए मैंने आपको ये, <clears throat> ठीक है। अब सुनो, पच्चीस तो गिना दिए वो, और चार व्यंजन कौन कौन से होते हैं, बड़े ध्यान से समझना। चार व्यंजन जो होते हैं वो होते हैं आपके अंतस्थ, चार अंतस्थ व्यंजन होते हैं। चार कौन से व्यंजन होते हैं, ऐसे लिख देता हूं, चार अंतस्थ व्यंजन होते हैं, अंतस्थ, ठीक है, अंतस्थ व्यंजन होते हैं, चार अंतस्थ। अंतस्थ का मतलब जो जैसे मान लो कि अंदर अपने उस पर स्थित होते हैं, जैसे य, र, तालु को टच करे, ल और व, चार अंतस्थ व्यंजन होते हैं। और चार ही उष्म व्यंजन होते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। चार क्या होते हैं, उष्म व्यंजन होते हैं। उष्म मतलब जिनको अपन बोले तो उष्मा निकले, मतलब भाव श श हवा निकले, ठीक है। तो श, श, स और है, चार ये होते हैं। देखो बंटवारा हिसाब देख लो, तैतीस थे, तैतीस मूल व्यंजन है, पच्चीस स्पर्श व्यंजन गिना दिए मैंने, कैसे लेके मैं तक पच्चीस, पच्चीस और चार आपके हो गए अंतस्थ, अंतस्थ का मतलब य र ल व, चार हो गए, चार उष्म व्यंजन श श स है, तो टोटल कितने हो गए तैंतीस, थर्टी थ्री हो गए ना। बस ये हिसाब था कौन कौन से, टोटल देख लो, पच्चीस तो आपके हो गए स्पर्श व्यंजन, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे यहाँ से, ध्यान रखना, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनता है यहाँ से। पच्चीस तो स्पर्श व्यंजन, चार अंतस्थ व्यंजन, ठीक है, अंतस्थ व्यंजन, और चार हो गया आपके उष्म व्यंजन, ठीक है। तो कुल कितना हो गए पच्चीस, चार, उनतीस और चार तैंतीस, ये टोटल आपके थर्टी थ्री का हिसाब कंप्लीट, ठीक है। थर्टी थ्री व्यंजन आपके ये हो गए। <clears throat> अब सुनो, व्यंजन से क्वेश्चन जो बनेंगे आपसे, एक तो ये बनेगा व्यंजन कहते किसे हैं, तो वे ध्वनियां जिनके उच्चारण करते समय स्वरों का हंड्रेड परसेंट स्वरों की सहायता लेनी पड़े, व्यंजन कहलाते हैं। हिंदी में मूल मूल व्यंजन कितने होते हैं, बोले तैंतीस होते हैं। तैंतीस में से पच्चीस स्पर्श व्यंजन होते हैं, कौन कौन से ये कैसे लेके मैं तक, चार अंतस्थ व्यंजन होता है, यरा लव है, और चार उष्म, सॉरी अंतस्थ के बाद में चार उष्म होता है, श श श है, टोटल तैंतीस व्यंजन हो गए। अब मेरी बात सुनना, एग्जाम में अब क्वेश्चन क्या बनेंगे, एग्जाम में ये क्वेश्चन बनेंगे कि हिंदी में दोनों पढ़ा दिया मैंने, स्वर खत्म व्यंजन खत्म। पहले थोड़े क्वेश्चन सुन लो। क्वेश्चन एक ये बनेगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कि हिंदी में कुल वर्ण कितने होते हैं। हिंदी में कुल वर्ण कितने होते हैं, ध्यान से सुनो, हिंदी में कुल वर्ण कितने होते हैं। तो वर्ण का मतलब हो गया स्वर प्लस व्यंजन, वेरी इंपॉर्टेंट है, स्वर प्लस व्यंजन। स्वर कितने, स्वर हो गया आपके ग्यारह, ग्यारह स्वर हो गए और तैंतीस मूल व्यंजन हो गए। तो एक्चुअल में सिंपल क्वेश्चन जब आता है कि हिंदी में कुल वर्ण कितने, तो आप कह देना फोर्टी फोर। कितने? फोर्टी फोर। कैसे? कि व्यंजन कितने थे तैंतीस और स्वर कितने थे ग्यारह, तो कुल मिला के कितने हो गए ग्यारह और तैंतीस कितने हो गए, ग्यारह और तैंतीस हो गए चवालीस। लेकिन यही क्वेश्चन अगर ऐसा आए, बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन आए और वही क्वेश्चन ये आ जाए कि देवनागरी, वेरी इंपॉर्टेंट है, देवनागरी के मानक रूप में, मानक रूप के अनुसार या मानक रूप में कुल वर्ण, मानक रूप में कुल वर्ण, ये क्वेश्चन आ जाए। हिंद, देव, हिंदी के अंदर जो देवनागरी लिपि है, देवनागरी के मानक रूप में कुल वर्ण कितने होते हैं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन बन गया यहाँ से। तो अब ध्यान रखना, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाता है तो उसका आपका आंसर होगा 52, वेरी इंपॉर्टेंट 52। अब आप सोचेंगे कि चौवालीस का हिसाब तो दे दिया, वो तो चलो सिंपल क्वेश्चन था कि हिंदी में कुल वर्णों की संख्या कितनी होती है, 44 आंसर। लेकिन आंसर आ जाए, क्वेश्चन आ जाए कि देवनागरी के मानक रूप के अनुसार हिंदी में वर्णों की संख्या कितनी होती है, तो आपका आंसर होगा 52, बावन। और वो बावन कौन कौन से होते हैं, ध्यान से सुन लो। चौवालीस तो वही है, चौवालीस तो वही है, उसमें चार और जोड़ लो साहब, चार होते हैं संयुक्ताक्षर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, चार होते हैं संयुक्ताक्षर। संयुक्ताक्षर का मतलब है दो अक्षरों के मिलने से एक नया अक्षर का बनना, संयुक्त रूप से, उसे बोलते हैं जॉइंट। कैसे, कौन कौन से होते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, चारों यहाँ लिख देता हूँ। एक तो होता है आधा क और के में जुड़ गया श, ठीक है, तो ये बन गया क्ष, ये क्या बन गया क्ष, दो, दो के संयुक्त मिलने से क्ष बन गया। एक तो ये हो गया, चार का हिसाब दूंगा ना, क्ष। एक होता है त आधा, इस आधे तय में, आधा तय ये ठीक है, आधे तय में मिल गया र, तो ये बन गया त्र, ठीक है। एक बन गया ज्ञ, ज्ञ का होगा आपके ज आधा प्लस ये, जो च छ ज ये वाला होता है ना, वो ये, तो ये बन गया इज्ञ, ठीक है, गे से ज्ञानी वाला ये बन गया। और एक होता है आपका श्र, गांठ वाला श, श आधा प्लस र पूरा, तो ये बन गया श्र। कुल मिला के ये चार संयुक्त अक्षर होते हैं। तो कितना हो गया, चौवालीस और चार अड़तालीस। अब भी आप सोच रहे हो बावन तो नहीं हुए, बावन का हिसाब दे दूंगा। <clears throat> अब सोचो दो और होते हैं, दो होते हैं आपके, देखो <clears throat> जिनको अपन बोलते हैं आयोगवा, हाँ आयोगवाह, दो आयोगवाह होते हैं। आयोगवाह हिंदी के अंदर नाम होते हैं इनके, दो आयोगवाह होते हैं। देखो चार संयुक्ताक्षरों के दो आयोगवाह हो गए। आयोगवाह कौन कौन से होते हैं वो देख लो, वो होते हैं अंग और अह, अंग और अह, ये दो आयोगवाह होते हैं और इनके भी नाम है, आपने सुना भी होगा हिंदी के अंदर। इस अंग को बोला जाता है अनुस्वार। क्या बोला जाता है? अनुस्वार। अंग को क्या बोला जाता है? अनुस्वार बोला जाता है। मतलब जिसके ऊपर बिंदी लग जाए वो अनुस्वार लग जाता है, उसे बोलता है अनुस्वार लग गया साहब, ठीक है, ये अनुस्वार हो गया। और इसको बोला जाता है विसर्ग। क्या बोला जाता है? विसर्ग। <clears throat> तो ध्यान रखना, दो आयोगवाह कौन कौन से होते हैं? अंग और अह। तो कितने हो गए? 44 और 4, 48, 48 और 2, 50। अब दो का हिसाब और चाहिए आपको, दो और ले लो साहब। दो के नाम दो तीन है वैसे तो, आपको एक दो याद रख लेना बहुत है। इनको बोला जाता है ताड़न जात, द्विस्पष्ट, ठीक है, द्विगुण, ये होते हैं दो तीन नाम है इसके वैसे, ताड़न जात, द्विस्पष्ट, द्विगुण, ये दो होते हैं, ये भी ध्यान रखना। और ये कौन से होते हैं? जिनके नीचे नुक्ता लगा होता है, बिंदी। कौन सा? एक बार कलर चेंज कर दूं मैं, एक तो ड, ये ये नुक्ता होता है, और एक हो गया ड, ठीक है। ये दो आपके जो होते हैं ये आपको होते हैं आयोगवा, सॉरी ताड़न जात, द्विस्पष्ट या द्विगुण, इनको बोला जाता है। दो आपके ये होते हैं। ये जो नीचे लगे हुए ये नुक्ता है, इनको क्या बोला जाता है? जो नीचे बिंदी लगी हुई इनको नुक्ता बोला जाता है, नुक्ता। और वैसे ही नुक्ता जो है अरबी फारसी वर्ड है, हालांकि आप साइड में लेना चाहो लिख लेना, वैसे कोई इतनी आपकी ज़रूरत नहीं है। ये नुक्ता होते हैं जो अरबी फारसी वर्ड होते हैं दोनों ही, ड और ड है, ठीक है। ये दो ताड़न जात या द्विस्पष्ट या द्विगुण इनको माने जाते हैं। तो कुल वर्णों की संख्या <clears throat> सॉरी हाँ कुल वर्णों की संख्या अब मैं लिखा देता हूँ आपको लास्ट में, ध्यान से समझना। <clears throat> अब वो जो क्वेश्चन था फिर से लिखते हैं अपन, देवनागरी, ध्यान से, देवनागरी के मानक रूप, ठीक है, मानक रूप के अनुसार कुल वर्णों की संख्या। तो आपका आंसर हो गया 52। कौन कौन से, कौन कौन से बहुत जरूरी है क्योंकि क्वेश्चन यहीं से बनेगा। तो आपका आंसर एक तो हो गया 33, ब्रैकेट में लिख दिया आपने मूल व्यंजन, पूरी बात को ध्यान से समझना। 33 मूल व्यंजन, उनमें भी कौन कौन से 33 मूल व्यंजन में 25 तो आपके स्पर्श व्यंजन, वेरी गुड, बिल्कुल सही सोचा आपने, 25 स्पर्श व्यंजन हो गए। 4 हो गए आपके अंतस्थ व्यंजन, अंत्यस्थ व्यंजन, ठीक है, और चार हो गए आपके उष्म व्यंजन, ठीक है, उष्म व्यंजन। कितने हुए? पच्चीस चार होते तैंतीस, दे दिया हिसाब तैंतीस का। फिर ग्यारह हो गए आपके स्वर, ग्यारह क्या हो गए? स्वर। तैतीस में व्यंजन हो गए मूल व्यंजन, ग्यारह हो गए स्वर, ठीक, फोर्टी फोर। उसके बाद में मैंने आपको लिखवाए थे चार संयुक्ताक्षर, बिल्कुल सही सोचा आपने, चार संयुक्ताक्षर, बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, पीछे लिख के आगे, ठीक है, चार संयुक्ताक्षर हो गए। और दो आपके हो गए जिन, अच्छा ये जो लिखे अपन ने, देखो ताड़न जात के साथ में एक नाम और भी लिख दें, उत्क्षिप्त, उत्क्षिप्त, चार नाम है इसके, उत्क्षिप्त, ताड़न जात, द्विस्पृश, द्विगुण, चारों नाम भी आ सकते हैं, दो होते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो दो हो गए आपके आयोगवाह, आयोगवाह, और दो हो गया आपके ये उत्क्षिप्त, जो भी मैंने आपको लिखा है, उत्क्षिप्त हो गया, ताड़नजात हो गया, ठीक है, द्विस्पष्ट हो गया, जो भी नाम लेना चाहो, सारे नाम तो याद सारे करने पड़ेंगे क्योंकि एग्जाम में कुछ भी आ सकता है। तो कुल मिला के अगर अपन ऐड करेंगे इनको तो थ्री फोर फोर एट और आ, मतलब टेन और ट्वेल्व, वन कैरी लग गई, चार कैरी जुड़ गई ना इसमें, चार पाँच, तो फिफ्टी टू का मैंने आपको हिसाब दे दिया है। ये बावन जो है देवनागरी के मानक रूप के अनुसार कुल वर्णों की संख्या बावन है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके यहाँ बनता है, ठीक है। और अब सुनो मेरी बात, एक और एक बहुत तगड़ी चीज़ और बताता हूँ, हालांकि लेवल बहुत ज़्यादा है लेकिन बहुत ज़रूरी है ये चीज़, बेसिक चीज़ें आपको ज़िंदगी में दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यही क्वेश्चन ऐसा आ जाए, चार और लिख लेना साइड में कहीं पर, चार और होते हैं व्यंजन, ये वर्ण मान लो, चार वर्ण और होते हैं, आगत या गृहीत, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने कहा भी था सिविल सर्विसेज तक लेके जाऊंगा। आगत या गृहीत भी होते हैं चार, कौन कौन से? एक तो होता है अ, ओ भी बोल दो चाहे आ बोल दो, एक ही बात है, आ, एक होता है ख, एक होता है फ, एक नीचे बिंदी होती है ना फ ख, एक होता है ज, एक तो नॉर्मल ज होता है, एक होता है ज, ये बिंदी लगने का मतलब है ज, इसका थोड़ा प्रोनाउंसिएशन अलग तरीके से होगा, आप जानते होंगे। तो ये जो तीनों हैं ये तो आपके हैं अरबी बोल दो चाहे फारसी वर्ड है ये, अरबी या फारसी, लेकिन ये जो अ है ये आपके इंग्लिश है, मतलब ये अंग्रेजी वर्ण है, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब एग्जाम में क्वेश्चन ये आ जाए, क्या क्वेश्चन आएगा, फिर से सुनो मेरे ध्यान, बड़े ध्यान से सुनना है। एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि हिंदी में कुल वर्णों की संख्या, सिंपल, तो आप कहेंगे फोर्टी फोर, तैंतीस प्लस ग्यारह, तैंतीस मूल व्यंजन और ग्यारह स्वर, ठीक, ओके। क्वेश्चन आ गया देवनागरी के मानक रूप के अनुसार कुल वर्णों की संख्या, तो आप कहेंगे यस फिफ्टी टू, कौन सा फिफ्टी टू, ये रहा। लेकिन यही क्वेश्चन अगर ऐसा आ जाए और वो ये आ जाए कि देवनागरी लिपि की जगह ये क्वेश्चन आ जाए कि आगत या गृहीत आगत या ग्रहित सहित हिंदी में मूल वर्ण, मूल वर्णों की संख्या, तो वो हो जाएगी छप्पन। बावन में चार और जोड़ देने हैं तो 56 आपके हो जाएंगे, ध्यान रखना। लेकिन शब्द का ध्यान रखना, वहां लिखा आएगा आगत या ग्रहित, ठीक है। यानी कि ऐसा आएगा कि देवनागरी लिपि व आगत या ग्रहित सहित दोनों मिक्स में आ जाए, हिंदी में वर्णों की संख्या कितनी होती है, तो आप लिखेंगे फिर तो छप्पन होती है, कंप्लीट छप्पन। आ ख फ ज इनको भी जोड़ा गया है, वरना 52 ज़्यादा पूछा जाता है। और आपके BSTC लेवल में इतना सा ही पूछा जाएगा, मूल वर्ण कितने होते हैं 44। लेकिन थोड़ा और अप लेवल में चलते हैं अपन, देवनागरी के लेते शामिल तो छप्पन, और और भी ज़्यादा लेवल में चलते हैं, लास्ट जिसकी सीमा है, बाउंड्री है, वो है आपकी 56, वरना देवनागरी बावन तो 52 तो है ही। तो ये कुछ नॉलेजेबल आज की क्लास थी, बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल। एक मिनट के लिए अपन एक बार इसको पूरी क्लास को दोहराना चाहेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक था वो था वर्णमाला या वर्ण विचार। अभी पूरा नहीं हुआ है, ये पार्ट वन है, अभी पार्ट टू भी बनेगा, हो सकता है पार्ट थ्री भी बन जाए। मैं पूरी पीएचडी कराने वाला हूँ, घास नहीं काटेंगे, बड़े तरीके से पढ़ेंगे। पहली बात अपन ने पढ़ी कि जो हिंदी के ज्ञाता हैं या जो हिंदी वैज्ञानिक है, उन्होंने वर्णों के दो प्रकार बताए, स्वर और व्यंजन। बिल्कुल सही बात है। स्वरों की अपन अगर बात करें तो वे ध्वनियाँ जिनके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता ना लेनी पड़े स्वर कहलाते हैं। और दूसरी बात, स्वर के स्वयं के मात्रा चयन होते हैं, बिल्कुल अपने देखा था। कुल स्वर अगर अपन बात करें हिंदी में तो ग्यारह कुल स्वर होते हैं। कौन कौन से होते हैं? ए आ ई ई उ ऊ री ए आई ओ औ, ये ग्यारह स्वर होते। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हिंदी में मूल स्वर कितने होते हैं, तो आप कहेंगे हिंदी में चार मूल स्वर होते हैं। कौन कौन से? ए ई उ और री, ठीक है। फिर कहेंगे कि हिंदी में मात्राएं कितनी होती हैं, आप कहेंगे दस हिंदी में मात्राएं होती हैं। आ छोटी ई बड़ा ई छोटा ऊ बड़ा ऊ री ए आई ओ औ, ठीक है। इनमें से कोई सी पूछी जा सकती है। फिर क्वेश्चन आएगा व्यंजन का। व्यंजन की डेफिनेशन आपको बताइए। वे ध्वनियां जिनका उच्चारण करते समय किसी स्वर की सहायता लेनी पड़े, डेफिनेटली स्वर की हेल्प लेनी पड़े, व्यंजन कहलाते हैं। मूल व्यंजन तैंतीस होते हैं, पच्चीस स्पर्श व्यंजन है, के से लेके मैं तक, जो मैंने लिख दिया आपको। इनमें से कुछ भी पूछा जा सकता है, कोई सा भी दो चार लिख देगा और पूछेगा क्या ये मूल व्यंजन है, या फिर ये लिख देगा कि इनमें से कौन सा मूल व्यंजन नहीं है। जैसे वो लिख देगा हाँ, ये दे दिया, ये दे दिया, ये दे दिया, और लास्ट में एक दे देगा ये, तो ये नहीं है, ये इसमें नहीं आता। तो ये चीज़ें भी ध्यान रखनी है, कौन सा स्वर स्पर्श व्यंजन नहीं है, कौन सा स्पर्श व्यंजन नहीं है। तो ये तो स्पर्श व्यंजन नहीं होता, वो तो अंतस्थ व्यंजन है, ठीक है। फिर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि कौन इनमें से पूछ लेगा और कौन सा अंतस्थ व्यंजन नहीं है। तीन तो ये दे देगा, वन टू थ्री, और चौथा ये दे देगा, वो ये नहीं है, तो यहाँ आपका टिक कर देना। को और चार उष्म व्यंजन होता है, श श स है, चार अंतस्थ ये लव है। तो कैसा भी क्वेश्चन आए वो इन नोट्स के बाहर नहीं जाएगा, बड़े ढंग से पढ़ना है। पच्चीस स्पर्श व्यंजन, चार अंतस्थ व्यंजन, चार उष्म व्यंजन, कुल मिला के तैंतीस मूल व्यंजन हिंदी के अंदर होते हैं। फिर क्वेश्चन बनेगा हिंदी में कुल वर्ण अगर पूछें तो ग्यारह स्वर हो गए, तैंतीस व्यंजन हो गए, कुल मिला के फोर्टी फोर।
लेकिन क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि देवनागरी के मानक रूप के अनुसार कुल वर्ण कितने होते हैं, तो 52 होते हैं। कौन कौन से? चौवालीस के बाद में चार संयुक्ताक्षर होते हैं। अच्छा, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन भी आता है कि क्षय किन दो शब्दों के मेल से बनता है, किन दो वर्णों के संयुक्त होने से बनता है, तो ये भी जरूर याद रखना। इनका जो संधि विच्छेद मैंने किया ना, ये वर्ण को तोड़ना जो सिखाया है कि कौन सा जो वर्ण है वो किन दो वर्णों से मिलके बना है, वो भी आपको ध्यान देना है। तय में आधे तय में पूरा रे बना जब त्रय बना, आधे जय में ये बना तो अज्ञा बना, शय में तो श्रय, क में क्षत क्षय, ये सब संयुक्ताक्षर हो गए चार, ठीक है। और आयोग होते हैं दो अंग और ए, इसी को अनुस्वार बोला जा सकता है, इसको विसर्ग बोला जा सकता है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। आयोग को निम्न में से कौन सा आयोग हुआ है या आयोग कौन सा नहीं है, कुछ भी आ सकता है। ताड़न जा, द्विस्पर्श, द्विगुण, उत्क्षिप्त, ये होते हैं दो, ये नीचे जो लगी होती है वो नुक्ता होती है, मैंने बता दिया आपको। और फिर फाइनली जो क्वेश्चन आएगा वो छप्पन वाला, सॉरी बावन वाला, कि देवनागरी के मानक रूप के अनुसार कुल वर्णों की संख्या बावन, कौन कौन से, तैंतीस, ग्यारह, चार, दो, दो जोड़ोगे तो बावन आपके आंसर हो जाएंगे। और फाइनली जो लास्ट क्वेश्चन आपका जो बनता है वो ये बनता है कि आगत या ग्रहित के साथ में देवनागरी के मानक रूप के साथ में कुल मिला के वर्णों की संख्या तो होती है छप्पन, आगत या ग्रहित होते हैं चार, अ ख फ ज, ये चार और जोड़ देना, कुल मिला के छप्पन जो इसके अंदर आंसर हो जाएगा। तो आज की क्लास बेहद इंपॉर्टेंट आपके लिए, बड़े ध्यान से पढ़ना है। पार्ट वन था, पार्ट टू, पार्ट थ्री और बनेंगे, पूरी पीएचडी कराने वाला हूँ। रीजनिंग की क्लास आपकी लाइव होने वाली है, उस लाइव को ज्वाइन करना है और ये क्लास आपकी अपलोडेड होगी ताकि एक कॉम्बिनेशन बना रहे और बहुत ज़बरदस्त आपकी तैयारी होने वाली है। बस जैसा मैं कहूँ वैसा करते जाइए। और जो शाम को नौ से दस एक घंटा क्लास होगी वो भी आपकी डेली होने वाली है। और जैसे ही टॉपिक फिनिश होगा उसके बाद में आपका लाइव टेस्ट होगा, अपने आप को परखना है कि क्या क्या मार्क्स आपके आ रहे हैं और कोई भी डाउट हो आप कॉमेंट मुझे ज़रूर करना, ठीक है। ओके।